नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक Share. दिल्ली की मोहिनी थिएटर ड्रामा कंपनी यानी केजरीवाल की जो पार्टी है उसकी नौटंकी अनवरत चल रही है। इतनी बुरी तरीके से चुनाव हारने के बाद भी नौटंकी में कोई कमी नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा केजरीवाल को लेकर के, और एक बात याद दिला दूं इस प्रकरण को शुरू करने से पहले कि Arvind kejriwal से जुड़ा हुआ कोई भी मामला हो वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जाता है, नीचे की कोर्ट में उसका हल ही नहीं होता है। और सुप्रीम कोर्ट जाता है तो वकील साहब एक ही हैं, अभिषेक मनु सिंघवी साहब। अभिषेक मनु सिंघवी साहब तीन चार हजार केस मुझको लगता है आम आदमी पार्टी से जुड़ा हुआ लड़ते होंगे, क्योंकि Arvind kejriwal के केस है, manish sisodia के केस है, संजय सिंह के केस है, जल बोर्ड का केस है, तो स्वास्थ्य विभाग का केस है, तो शिक्षा विभाग का केस है, तो पानी का केस है, सारे केसेस वही लड़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अभिषेक मनु सिंघवी को भी कस के और दम भर रगड़ा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में तो कुछ और बातें हो रही हैं, उसके बाहर इस थिएटर कंपनी की जो इस समय कमान संभाले हुई है आतिशी मार्लिना, वो अलग ही ड्रामा कर रही हैं, उनके अलग नौटंकी चलती है। मतलब ये पूरी पार्टी नौटंकी बाज है यार। मतलब एक व्यक्ति तो हो जो सीरियस इशू पे सीरियस बात करता हो, नहीं किसी को बात नहीं करना है। देखिए ये आरोप कैसे लगाते हैं, जब दिल्ली के अंदर पॉल्यूशन बढ़ता है, पहले जब इनकी पंजाब में सरकार नहीं थी तो कहते थे कि पंजाब और हरियाणा के लोग पराली जला रहे हैं, सरकार उसकी व्यवस्था नहीं कर रही, इसलिए दिल्ली में पोल्यूशन बढ़ जा रहा है। जैसे पंजाब में इनकी सरकार बनी तैसे ये कहना शुरू किया कि यूपी और हरियाणा की वजह से दिल्ली में पोल्यूशन हो रहा है। आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले दिल्ली में बाढ़ आई थी, तो इन्होंने कहा कि दिल्ली में जो बाढ़ आई है वो हरियाणा की वजह से आई है, बीजेपी सरकार की वजह से आई है। दिल्ली में इस समय पानी का संकट चल रहा है, तो ये कह रहे हैं कि ये हरियाणा सरकार की वजह से चल रहा है। दिल्ली में बिजली का संकट चल रहा है, तो ये कह रहे हैं यूपी सरकार की वजह से चल रहा है। इनकी वजह से क्या चल रहा है भाई? तो मुझे लगता है कि जो दिल्ली है, आधी दिल्ली हरियाणा सरकार को दे देनी चाहिए और आधी दिल्ली उत्तर प्रदेश सरकार को दे देनी चाहिए, और इनको कहना चाहिए कि तुम घर बैठो, तुम लोगों की ड्रामा कंपनी का ये ड्रामा सुनते सुनते आदमी पक गया है। अब आपको एक और चीज बता दूं इस कथा को शुरू करने से पहले।
देखिए, स्वास्थ्य विभाग का मसला कहां है? हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। शिक्षा व्यवस्था का मसला कहां है? वो भी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। जल व्यवस्था का, पानी की व्यवस्था, वो भी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। मतलब इनका सारा व्यवस्था हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। और जो शराब घोटाला का आरोप लगा, उस आरोप में manish sisodia और खुद मुख्यमंत्री जेल में। जेल के डाले टूटेंगे, केजरीवाल छूटेंगे, कब छूटेंगे नहीं छूटेंगे बात की बात। लेकिन जो वर्तमान की स्थिति है कि जिन जिन चीजों को लेकर के, विषयों को लेकर के पूरे वर्ल्ड वाइड डंका पीटते हैं, न्यूयॉर्क टाइम में इनकी रिपोर्ट छपती है, वो सारे इस समय सस्पेक्ट की नजर में। और एक बात और मजेदार बता दूं इनके बारे में, चुनाव हारने के बाद इनके एक नेता है संजय सिंह, वो समाजवादी पार्टी में जुगाड़ बना रहे हैं कि यार देखो केजरीवाल का कोई भरोसा नहीं है यार, पार्टी ऐसे जैसे तैसे चल रही है, पता नहीं क्या हो। तो आजकल वो लखनऊ का दौरा कर रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें बता रहे हैं, इसको हटा देंगे, इसको रख लेंगे। शर्म बची हुई है। दो जगह पूर्ण बहुमत की सरकार, विश्व की सबसे बेहतरीन सरकार चलाने के बाद तीन सीटें मिलती है तुमको लोकसभा में यार। खैर, शर्म तो तुम्हारे पास बची नहीं है। तो मेन मुद्दे पे बात आते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने क्यों रगड़ा इनको, इनके वकील को, और आतिशी मार्लिना का झूठ कैसे पकड़ा गया। ये देखिए, देखिएगा पूरा प्रूफ के साथ मैं बात करता हूं इनके ऊपर। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें हल्के में ना ले, नहीं तो हम याचिका को खारिज कर देंगे। केजरीवाल सरकार ने सुप्रीम कोर्ट, केजरीवाल सरकार से सुप्रीम कोर्ट नाराज, सिंघवी को भी लगाई फटकार। बेसिकली हुआ क्या कि इन लोगों ने पूरे मीडिया में एक हल्ला मचा रखा। मीडिया भी तो 550 करोड़ का बजट लेकर के एकदम बिका हुआ है, उस पर कोई बात नहीं करता है। दूसरे को गोदी मीडिया गोदी मीडिया चिल्लाएंगे, लेकिन मीडिया इस पर बात ही नहीं करता है। अब हुआ क्या, ये पहुंचे सुप्रीम कोर्ट और इन्होंने कहा कि साहब दिल्ली में पानी की बड़ी किल्लत है, हरियाणा वाले पानी नहीं छोड़ रहे हैं। लेकिन जब जांच हुई तो पता चला कि हरियाणा की कोई गलती नहीं है इसमें, गलती किसकी है? हिमाचल प्रदेश की। और हिमाचल प्रदेश में सरकार किसकी है? कांग्रेस की। और कांग्रेस के साथ गठबंधन किसका है? केजरीवाल का। और जो वकील लड़ रहे हैं वो कहां के हैं? कांग्रेस पार्टी के। वो बात अलग है कि हिमाचल में वो लोग राज्यसभा का चुनाव लड़े तो हिमाचल में हार गए, उनका नाम है अभिषेक मनु सिंघवी। पूरी कहानी जोड़िएगा ना तो बड़ा रोचक हो जाता है इन लोगों का मामला। अच्छा जी, यहां तक तो चलिए ठीक है। अब कहा क्या सुप्रीम कोर्ट ने कि भैया जो एफिडेविट लगाए हो उसको सही करके लाओ, ऑर्डर में लेकर के आओ।
और एक आदेश पारित कर दिया कि हिमाचल जो है वो अधिक पानी छोड़ेगा दिल्ली के लिए। अब चूंकि गर्मी है, 50, 55, 52 टेम्परेचर पहुंच रहा है, तो जाहिर सी बात है पानी की किल्लत होती है। मैं वो भी प्रूफ दिखाऊंगा, पानी की किल्लत ये पट्टा पिछले 10 साल से दूर कर रहा है। कितने साल से? 10 साल से दिल्ली में। लेकिन अभी भी arvind kejriwal के गुर्गे जो टाइप के लोग हैं, जो इनकी पार्टी को समर्थन करते हैं, जिनको टैंकर माफिया दिल्ली में कहा जाता है, वो अभी भी टैंकर से पानी सप्लाई करते हैं दिल्ली में, मोटा माल छापते हैं। अब माल छापेंगे, जनता को दिक्कत होगी, जनता कुछ कहेगी, उससे पहले आतिशी मार्लेना पुराना वाला फर्रा निकालती है, कहती है हरियाणा की वजह से दिक्कत, भाजपा की वजह से दिक्कत है। भैया ये कब तक, मतलब दिल्ली वाले यार छुटकारा पालो यार इस नमूनों से, मतलब क्या है। अच्छा चलिए, वो तो दिल्ली की बात है, मैं उस पर क्या ही कर सकता हूं, डेमोक्रेसी है। पानी वाले केस में क्यों केजरीवाल सरकार से नाराज हुआ सुप्रीम कोर्ट? जज सिंघवी, जज साहब ने सिंघवी को खूब सुनाया, कहा कि याचिका पिटीशन खारिज कर दूंगा। अब ये जो हरियाणा पे आरोप था उसको संशोधित करके हिमाचल पे आरोप नहीं लगा रहे थे, क्योंकि इनके पार्टी की सरकार है और वहां से तो राज्यसभा पहुंचे नहीं, और पता चलता है कि केजरीवाल साहब इनको राज्यसभा पहुंचाने की बात कर, ऐसा मीडिया में अफवाह है, अफवाह है कि सच है, आप तो यही जानते होंगे। इसी के लिए स्वाति मालीवाल पिट जाती हैं शीश महल के अंदर। खैर इतना तो फर्ज बनता ही है। अच्छा फिर क्या कहा, सुनवाई टाल दी और बोला सुप्रीम कोर्ट ने कि इसको ऑर्डर में याचिका लेकर के आओ, सही याचिका करके लेकर के आओ, उसके बाद बात करना, नहीं तो याचिका को खारिज कर दूंगा। और अभिषेक मनु सिंघवी को कहा कि पिछली सुनवाई में मैंने कहा था कि स्टेटस रिपोर्ट शपथ पत्र रिकॉर्ड पर नहीं है, सबको रिकॉर्ड पर लेकर के आओ। अरे बाहर क्या कह रही है आतिशी मार्लेना, शपथ पत्र में पोल खुल गई हरियाणा सरकार की। अरे बाप रे बाप, मतलब गजब नौटंकी है। फिर सुप-, फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक बात और कही कि देखिए मीडिया में बहुत कुछ चल रहा है और हमें मीडिया से बहुत कुछ जानकारी मिली है, अगर उस हिसाब से हम कुछ कर देंगे ना तो फिर आपको बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसलिए स्टेटस रिपोर्ट पहली चीज कि कितना कितना कौन कौन पानी छोड़ रहा है और वो पानी कहां कहां तक पहुंच रहा है, और एफिडेविट लगाओ इसका पूरे रिकॉर्ड का, ऐसे नहीं लिखित, मतलब जिसको आप नकार न सको, है ना। अच्छा इसके बाद एक चीज और कही सुप्रीम, यहां तक तो बात हो गई। भीषण गर्मी के बीच दिल्ली सर, में पानी की भारी किल्लत है। दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करके मांग की थी कि पड़ोसी राज्य से उसे ज्यादा पानी दिलाया जाए। देखिए पानी ज्यादा दिलाया जाए, रोका जा रहा है ये बात नहीं है, मामला कुछ और है, मीडिया में कुछ और है। अच्छा पिछली सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने हिमाचल प्रदेश से, ध्यान से सुनिएगा, पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने हिमाचल प्रदेश से एक क्यूसेक अतिरिक्त पानी देने को कहा था और हरियाणा को आदेश दिया था कि निर्बाध तरीके से पानी दिल्ली पहुँचने दे। बस ये सिंपल सी चीज़ थी। अच्छा अब क्या हुआ? हरियाणा सरकार पर फिर बरसी मंत्री आतिशी, बोली झूठ का पर्दाफाश एफिडेविट से हो चुका है। अभी एफिडेविट सबमिट नहीं है। आज 12 तारीख की सुबह को आप लोग देख रहे हैं, 12 तारीख को दोपहर दो बजे अभिषेक मनु सिंघवी को फिर बुलाया सुप्रीम कोर्ट ने कि अपना एफिडेविट दुरुस्त करके और सारी चीज़ें दुरुस्त करके लाओ। उससे एक दिन दो दिन पहले ही आतिशी मार्लेना चिल्लाने लगी, सब पर्दा पास हो गया, पर्दा पास हो गया। लेकिन इस पूरे केस में एक बार भी एनडीए अलायंस कांग्रेस इसका नाम नहीं लिया। अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा देखो भैया, वहीं से हम राज्यसभा का भी चुनाव हारे हैं और हमारी सरकार है, उसके बारे में मीडिया में कुछ मत बोलना, सब भाजपा के बारे में केवल बोलता रहना, भाजपा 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 भाजपा। अच्छा, बहुत सही। अब एलजी साहब के ऑफ़िस से आ गया, फिर बीजेपी प्रेसिडेंट भी बोल दिए कि भैया पानी तो आ रहा है, लेकिन तुम्हारे जो टैंकर माफिया हैं वो कहाँ से कहाँ तक, मूनक शहर से लेकर के ककौली तक पानी चोरी हो रहा है और लगभग लगभग 20 परसेंट पानी चोरी हो जा रहा है। तो अपने कुप्रबंधन की चीज़ें उसके ऊपर मत डालिए। अच्छा, इसको रिकॉर्ड के तहत किया गया, इस बात को भी समझिएगा, ऐसे नहीं कहा गया। एक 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 मुझे मिल गया था Arvind kejriwal की आम आदमी पार्टी के यूट्यूब चैनल पे पड़ा हुआ है। यह है दिल्ली जल संकट का इलाज। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली जल संकट का मैं इलाज कर दूँगा। और कितना पुराना है, चार साल पुराना वीडियो है, जाकर के अभी देख सकते हैं। ये हर साल यही बात करता है भाई, बाढ़ आ जाएगी हरियाणा की वजह से, पॉल्यूशन हो गया हरियाणा की वजह से, पानी नहीं आ रहा है हरियाणा की वजह से। तो भाई तू काहे का लिए दिल्ली का मुख्यमंत्री है भाई, ये तो बता दे। अच्छा, ये देख लीजिए, ये स्थिति है। ये क्या बोलते थे हर चुनाव से पहले, हर विधानसभा चुनाव से पहले का घर घर पानी पहुँचा दूँगा, या कर दूँगा, वाह कर दूँगा, दुनिया भर के काम कर दूँगा। हुआ क्या है? और देख लीजिए, थोड़े इनके इनके पोल पूरा खोला जाता है ना। अब देखिए हो क्या रहा है। अधिकारियों ने मूनक नहर का निरीक्षण किया। कौन से अधिकारियों ने निरीक्षण किया? दिल्ली के ही जल बोर्ड के अधिकारियों ने निरीक्षण किया। निरीक्षण करने के बाद वो पाए कि हरियाणा सरकार पानी पूरा छोड़ रही है, उचित मात्रा में छोड़ रही है जितना उसको छोड़ना चाहिए, लेकिन पूरा पानी दिल्ली नहीं पहुँच रहा है। रास्ते में से ही 18 से 20 परसेंट पानी गायब हो जा रहा है। अधिकारियों ने बताया कि रविवार को हरियाणा के मूनक नहर से काकोरी मतलब दिल्ली में 1161 क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जबकि दिल्ली के लिए 1050 क्यूसेक पानी छोड़ना होता है। मतलब 111 क्यूसेक अधिक पानी छोड़ा हरियाणा ने दिल्ली के लिए, लेकिन बवाना तक आते आते ये 960 क्यूसेक पानी रह गया।
तो बीच में चोरी कौन कर रहा है केजरीवाल साहब, उसको कौन पकड़ेगा? हैं? उसको पकड़ने आएंगे क्या न्यूयॉर्क टाइम्स वाले? हम्म, कौन आएगा उसको पकड़ने के लिए? कोई नहीं आएगा, पकड़ना ही नहीं है ना। सब कार्यकर्ता हैं वो आम आदमी पार्टी के, उनको क्यों पकड़ना? हल्ला मचा देंगे, जनता भी कह लेगी हाँ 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 बदला ले रहे हैं, बदला ले रहे हैं। इनको क्या लगता है कि जैसे ही इनके ऊपर दिक्कत आती है ना, ये तुरंत ये ये इसकी वजह से हो रहा है, चुनाव नहीं लड़ने दे रहा है, डेमोक्रेसी खत्म कर रहे हैं, उनसे डर लग रहा है। कितने दिन तक ये नौटंकी चलेगी यार? दिल्ली के लोगों ने फिर समझा दिया गठबंधन करने के बाद भी। अच्छा चलो दिल्ली तो छोड़ दो, पंजाब के लोगों ने तुमको समझा दिया, प्रचंड बहुमत दिया था भगवंत मान साहब। अच्छा आगे देखते हैं, देखिए पूरा एकदम न्यूज चैनल सब पटे पड़े हैं। आतिशी ने हरियाणा को कहा एफिडेविट में खुल गया, फलाना हो गया, ढिकाना हो गया, दुनिया भर की। अब आपको एक और खबर दिखा देते हैं। दिल्ली में यमुना का जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है। इसी, इससे पहले दिल्ली का निचला हिस्सा पानी में पूरी तरह डूब गया था। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने केंद्र सरकार से सेना और एनडीआरएफ की मदद मांगी। बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत बचाव काम जारी है। इनके पास यह भी नहीं है, वो भी केंद्र सरकार से ही मांगना है कि एनडीआरएफ दे दो हमको, सेना दे दो हमको। अच्छा चलो कोई बात नहीं, दिल्ली के भी नागरिक देश के नागरिक हैं, तो एनडीआरएफ सेना उनका काम करना ही चाहिए, तो कोई गलत बात भी नहीं है। ठीक, केजरीवाल सरकार, अब अब आगे बढ़िए। दिल्ली में बाढ़ के लिए केजरीवाल सरकार ने हरियाणा सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि यही लोग दोषी हैं, पानी ना आए हरियाणा दोषी, पानी आए तो हरियाणा दोषी। और जबकि जब इसके बारे में पता किया गया तो पता चला जो हथनी बैराज, हथनी कुंड की जो बात होती है, वहां पानी रोका नहीं जाता है, वहां पानी दो तीन दिशा में डिवाइड किया जाता है। अच्छा, फिर दिल्ली सरकार के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने कहा कि हरियाणा की खट्टर सरकार ने जानबूझकर हथनी कुंड बैराज से पानी छोड़ा और यमुना का जलस्तर बढ़ गया और दिल्ली सरकार को बदनाम करना चाहते। मतलब इतने नौटंकी बाज आज तक आपने नहीं देखा होगा। मतलब ये बाढ़ किसी भी चीज में अपनी जिम्मेदारी लेते ही नहीं ना भाई साहब। ये लोग एसी में बैठे रहते हैं, इनको लगता है कि बिजली पानी वाला जो थोड़ा फ्री फ्री का मामला है वो सब ठीक चल रहा है, हैं? बाकी आरोप आरोप लगा काम चल रहा है, सरकार बन रही, क्या दिक्कत है यार काम करने की, हैं? अच्छा, दिल्ली सरकार पर आरोप लगाते हुए बताया कि अब अब देखिए एलजी साहब की तरफ से क्लेरिफिकेशन आया कि मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal बाढ़ नियंत्रण, ये उसी समय की न्यूज है, बाढ़ नियंत्रण संबंधित तैयारी करने की जो समिति है दो साल से बुलाई ही नहीं है। दो साल से बाढ़ नियंत्रण की जो समिति है उसका सुझाव बैठी ही नहीं, मीटिंग ही नहीं हुई।
अब सुनिए इसकी बात। अब 9 मई को बैठक बुलाई गई थी दो साल पहले। ये इनका ये इनका असली चेहरा है। ध्रुव राठी बेटे अगर हो कहीं मेरा वीडियो उनको तक पहुंच जाए तो उनसे कह देना थोड़ा बना ले भाई, इस पे भी वीडियो फैक्ट चेक कर ले, तू बड़ा फैक्ट चेक करता रहा पूरा चुनाव भरना, इस पे भी फैक्ट चेक करके बता दे, तेरे ही पार्टी का है ना, क्योंकि यूट्यूबर तो उसने ही बनाया, आम आदमी पार्टी ने तो, तो कार्यकर्ता था उसका। स्वाति मालीवाल वाले केस में तो तुरंत वीडियो बना करके अपने आका को बचाने लगा, इस पे भी वीडियो बना ले और इस पे भी बचा ले, लेकिन नहीं बनाएगा। ये है इनकी कहानी। और चूंकि चुनाव चल रहा था तो इनका मैटर थोड़ा छूट गया था बीच में, इनके लिए बड़ी बड़ी कहानियां आई हैं अभी मेरे पास, तो अगले वीडियो में उस पर बात करेंगे। आप सभी लोग जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को Like करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस फैक्ट पसंद आए तो चैनल के लिए कंट्रीब्यूट और डोनेट करिएगा। डोनेट करने के लिए PhonePe और Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।